अमृतकुंड के अरण्य में भगवान श्री दत्तात्रेय ने प्रभु महाराज को दंड और झोली का प्रसाद दिया था। उसी झोली को लेकर प्रभु महाराज ने आजीवन भिक्षान्न को अर्जित किया और आज भी उसी झोली के महाप्रसाद से लाखों भक्तजनों का भरण पोषण कर रहे हैं। श्री दत्त जयंती महोत्सव के समय भंडार खाने में अन्नदान का आयोजन अत्यंत भव्यता के साथ किया जाता है। जयंती उत्सव में होने वाले अन्नदान के लिए भक्तजन अत्यंत उदारता से आर्थिक अनुदान देकर श्री संस्थान को सहयोग प्रदान करते हैं। प्रभु जयंती के दिन माणिकनगर के समस्त ग्रामवासी मिलकर बहुत बड़े स्तर पर अन्नदान का आयोजन करते हैं। माणिकनगर के प्रत्येक घर से रोटियाँ बनकर आती हैं और उन्हीं रोटियों को इस अन्नदान में भक्तजनों को वितरित किया जाता है। उत्सव के पाँच दिनों में लगभग एक लाख लोग महाप्रसाद का लाभ लेते हैं। ऐसी मान्यता चली आ रही है कि पौर्णिमा के दिन स्वयं प्रभु महाराज भी किसी वेश को धरकर भंडार खाने में प्रसाद लेने के लिए आते हैं। हजारों की उस भीड़ में प्रभु ने भोजन किया हुआ पत्तल कौन सा है, यह तो लोग नहीं जानते। इसलिए जमीन पर गिरे हुए अन्न के प्रत्येक कण को पवित्र मानकर, प्रभु का उच्चिष्ट समझकर उस प्रसाद रूपी अन्न को अपने शरीर पर धारण करते हैं, जिससे उनके शारीरिक एवं मानसिक रोगों का शमन होता है। प्रसाद लेने के बाद झूठे पत्तलों को भी लोग सिर पर रखकर अत्यंत श्रद्धा और भक्ति के साथ अपने खेत खलिहानों में गाड़ देते हैं। उनकी ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से उनके खेतों में प्रभु की कृपा से फसल अच्छी आती है। प्रभु जयंती की रात में साढ़े आठ बजे आरंभ हुआ अन्नदान का यह कार्यक्रम अगले दिन सुबह सूर्योदय तक चलता रहता है। प्रभु की कीर्ति और महिमा के दर्शन कराने वाला भंडार खाने का यह अद्भुत दृश्य मन को अनुपम शांति और समाधान दिलाता है। समस्त प्रभु भक्तों से हम यह आह्वान करते हैं कि महोत्सव के दौरान माणिक नगर आकर प्रभु दर्शन पाएं और भंडार खाने में प्रभु के दिव्य महाप्रसाद को ग्रहण कर श्री कृपा संपादित करें। जय गुरु माणिक।